हाथों की खाल उखड़ने लगी है हाथ बहुत जादा रेडिश हो गए है और ऐसा मैसूस होने लगाए बहुत जादा एलर्जी हो गई है हेलो फ्रेंट्स रादे कृष्णा वल्कम बैक टू माई चैनल डेली हैक्स विदा विलक्षमी फ्रेंट्स आज इस वीडियो में हम बात करेंगे यह थी हातों में ऐलर्जी हो गई है ऐलर्जी कई प्रकार से हो सकती है मैंने पहले भी एक वीडियो आपके साथ शियर की थी इसमें मैंने आपको यह बताया था कि यह किसी बीमानी का कारण भी हो सकता है तो यहां हम बात करेंगे एलर्जी साबुन से भी हो सकती है क्योंकि साबुन को हम बहुत जादा यूज करते हैं और यह एलर्जी केवल बड़ों को ही नहीं यह बच्चों को भी हो सकती है बच्चे बड़े किसी भी अवस्था में यह एलर्जी हो सकती है कई पर क्या होता है कि बच्चे साबुन को हाथ पे लगा कर और उसे 5-10 मिनिट के लिए रगड़ते ही रहते हैं जब तक वह सूख नहीं जाता यह कोई भी परेशानी हो वह एक दिन में नहीं होती वह दीरे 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 विक्राल रूप दारण करती है और वह ऐलर्जी के रूप में आ जाती है सामने तो जब यहां पर मैं बात कर रही हूं किवल बच्चों की लेकिन बड़ों के भी जब वह कपड़े वगेरा दोते हैं तो उनके भी इस पकार की ऐलर्जी हो जाती है तो आपको सजिशन यह है कि आप साबुन का बहुत कम से कम यूज़ करें यदि आप कपड़े दोने के लिए साबुन का यूज़ करते हैं तो उस अवस्था में आप हर साबुन की बजाय लिक्विट शॉप का यूज़ करें यह हैं आपके हाथों को नुकसान नहीं पहुंचाएगा और इस तरह कि साबुन का यूज करें जिसमें क्यामिकल बहुत कम हो यदि आप कुछ समय साबुन को छोड़कर और मैं एक बहुत ही नॉर्मल सी रेमेडी आपके साथ शेयर करूँगी आप उसे यूज करें तो definitely कीव आराम मिले तो आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं तो इसके लिए जो रेमेडी है वह यह है जेतून का तेल वह तो सभी के घरों में उपलब्द होता है जेतून का तेल ले और जहां पर allergy है हातों में आप इसे दौनों टाइम यानि कि जब आपको हातों को भिगोना न लगाना है यदि आप इसे डेली यूज करेंगे लगभग 10-15 दिन बाद ही आपको रिजल्ट सामने आ जाएगा आपको पता चल जाएगा कि आपको काफे रिलीफ होने लगा है तो फ्रेंट्स यह है वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताएं और वीडियो अ झाल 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 झाल